हेलो स्टूडेंट्स वेलकम अगीन टू लण विर्दी दीमन आज हम करने वाले हैं हिंदी सिक्षण विदियों के अंतरगत आपके कुछ ऐसे प्रेस्टन जो की एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट होते हैं क्योंकि जितनво ज्याद़ प्रेक्टिस करते हैं सिक्षण विदियों से रिलेटिड उतने ही ज्याद़ा मार्थ जो हमारे एक्जाम में आते हैं तो लेवल 1 और लेवल 2 दोनों के लिए ही ये रहेगा चलिए स्टार्ट करते हैं और आप बताईएगा कि आप इन्हें इत्में से कितने प्रश्णों उनके सही आंसर दिये हैं साथवी कक्षा में पढ़ने वाली आशा कक्षा में सबसे पहले अपना कारे समाप्त कर लेती हैं हिंदी भासा सिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे तो सपोज आप ही हिंदी भासा सिक्षक हैं तो आप क्या करोगी अगर आपकी क्लास में एक जो बच्ची है वह सबसे पह करने के लिए कहेंगे या आसा से शांत बैठने के लिए कहेंगे तो देखिए इन में से जो सही उत्तर होगा यहां दो आंसर जो है वो तो बिल्कुल ही गलत हो जाएंगे क्योंकि हमें किसी भी बच्चे की दूसरे से तुलना नहीं करनी है यानि सैकिंड जो है वो बिल्कुल हो जाएगी ठीक है तो फोर्थ है ये भी नहीं होगा तो अंसर क्या होगा इसका सही अंसर जो है वह होगा कि आशा को उसकी पसंद का कारे करने के लिए कहेंगे जिससे की वह अपने कारे में व्यस्त हो जाएगी और बाकी जो बच्चे हैं वो कारे कर लेंगे आशा को दूसर भासा के बिविन प्रयोगों से युक्त सामिग्री उपलब्द कराएंगे, संस्कृत निस्ट हिंदी भासा से युक्त सामिग्री उपलब्द कराना, थर्ड है हिंदी भासा के प्राचीनतम प्रयोगों से युक्त सामिग्री उपलब्द कराना, या घून अर्थवाली भासा स युक्तसामिग्री पढ़वाना तो कुश्यन में क्या पूछा गया है कि हिंदी भासा की बारीकी को सही रूप से समझने की शम्ता का विकास करना है तो इसके लिए ना तो संस्कृत निस्ट हिंदी भासा से युक्तसामिग्री उपलप्त कराएंगे ठीक है और ना ही प्राच युक्तसामिग्री होंगी वही उपलप्त करवाएंगे जिससे की समझने की जो शम्ता है उसका विकास होगा तो कुश्यन पढ़ना है उसके अकॉर्डिंग ही आंसर जो है वह है चूज करना है हिंदी भासा सिक्षक के रूप में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर मानते हैं तो इन चार में से सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट आप किसको मानेंगे बच्चों की लेखन शम्ता का विकास करना बच्चों को विभिन संदर्वों में भासा प्रयोग सिखाना बच्चों की मौके कविव्यक्ति की शम्ता का विकास करना या बच्चों को व्याकरण के नियम सिखाना तो देखिए हिंदी भासा सिख्षक के रूप में सबसे अधिक important क्या होगा लेखन शम्ता पिल्कुल एक पक्ष की बात हो रही है जो चार कोशल है हमें चारों में दक्ष करना है बच्चे को तो यहां एक पक्ष की नहीं हो धार देंगे तो लेखन और वाचन इसका क्या होगा फोर्थ है बच्चों को व्याकरण के नियम नहीं करते हैं क्योंकि हमें नियम नहीं सिखाने हमें बच्चों को संदर्वों से जोड़ना है, जिससे कि वो अर्थ ग्रहन कर सकें, तो इसका सही आंसर होगा, बच्चों को बिभिन संदर्वों में, बिभिन संदर्वों में भासा प्रियोग सिखाएंगे, चलिए next है, जो बच्चे विशेश रूप से पढ़ने में कटनाई मैसूस करते हैं, वे डिस्ग जो कटनाई मैसूस होती है, तो वह होती है, मंद बुद्धी या मंद बुद्धी की बात नहीं हो रही है, यहां पर तो पढ़ने में कटनाई मैसूस कर रहा है बच्चा, सीखने में अक्षम है, तो फिर कटनाई उसे मैसूस ही नहीं हो रही है, तो यहां आंसर जो होगा, वो उगर dyslexia क्योंकि पढ़ने से सम्बन देती ये problem होती है. नेक्स्ट है भासा अर्जन बच्चे भासा को सहज और सवभाविक रूप से सीखते हैं, भासा अर्जन में बच्चे भासा को सहज और सवभाविक रूप से सीखते हैं, अभ्यास और यांत्रिकता से सीखते हैं, सवभाविक और प्रियास्मून तरीके से सीखते हैं, या सहज अरजन की बात हो रही है, इसे आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, तो देखिए, एक होता है भासा अरजन और एक होता है भासा अधिगम, ठीक है, तो भासा अधिगम जो है, उसके लिए तो हमें प्रयास करने पड़ते हैं, लेकिन भासा अरजन की बात होती है, तो व भासा अर्जन की तो भासा अर्जन के लिए बच्चा जो है वो भासा को सहज और स्वभाविक रूप से सीख जाएगा नहीं कोई उसे प्रैक्टिस कराई जाएगी स्वभाविक तो होगा लेकिन प्रियास नहीं किया जाएगा और नहीं कोई प्रैक्टिस की जाएगी तो इस जो हैं वो हिंदी तर ही हैं फिर भी वो कटनाई मैसूस कर रहे हैं क्योंकि प्राय हिंदी और उनकी मात्र भासे की सरंचना में अंतर होता है सैकेंड है वे मन लगा कर हिंदी नहीं पड़ते हैं थर्ड है हिंदी सीखने के प्रति उनमें अरुची होती है या हिंदी बहुत कठिन भासा है तो देखिए इसका आंसर होगा कि वह हिंदी और उनकी जो मात्र भासा है उनकी जो सरंचना है उनमें अंतर होने की वज़े से कठनाई का सामना उनको करना पड़ रहा है वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीख रहे हैं, ये तो कोई बाद ही नहीं हुई, उसके बाद है हिंदी सीखने के प्रति उनकी अरुची होती है, नहीं, वो तो हिंदी तर भासी बच्चे हैं, हिंदी को तो वो पसंद ही करेंगे, हिंदी बहुत कटिन बासा है, ऐसा बिलकुल नह ही होता है next है ग्रह कारे के बारे में कौनसा कतन उच्छित है कौनसा सही है ग्रह कारे देना अत्य आश्य क्या यानिंगी बहुत ज्यादा जरूरी है ग्रह कारे देना हुँव अभ्यास मात्र है तो कौन सा कथन जो है वो उचित होगा तो देखिए जो फर्स्ट और सेकिंड है ये तो बिल्कुल रोंग हो जाते हैं क्योंकि जरूरी नहीं है ग्रह कारे जो है वो दियाई ही जाए नेक्स्ट और अभिवागों को व्यस्त करने का ये उत्तम सादन ये तो नहीं अब थर्ड और फोर्थ यहाँ पर हमको देखना है कौन साब का सही होगा आंसर जो है वो ये सही होगा थर्ड कि बच्चों की जो शमता है उसको ध्यान में रखते हुए उनका जो लेवल है उनको पुकमात्र संसादन है केवल एक संसादन है ये बोला है साध्य है या साधन है तो देखिए भासा शिक्षण में जो पाठे पुस्तक है वह है एक रिसोर्स का काम करता है क्या है एक साधन है नेक्स्ट है एक खक्षा एक भासा सिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनोती है सबसे बड़ी चुनोती क्या है बहु भासे कक्षा के सिक्षण के लिए उचित रण नीतियां तह करना बच्चों को भासा सीखने के महत्व से परिशित कराना बच्चों की भासा को संचार सादनों के प्रभाव से मुक्त रखना या भासा संसादनों का अभाव है तो यहाँ पर पूछा क्या है सबसे बड़ी चुनोती एक भासा सिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनोती तो देखिए सही आंसर होगा कि सबसे बड़ी चुनोती क्या है? बहु भासिक कक्षा, यानि कि बहु सारी भासाएं हैं उसके साथ कक्षा में सिख्षक जो है वो पढ़ा रहा है, तो उनके लिए सिक्षण के लिए उच्चित रणनीती जो है वो तै करना ये सबसे बड़ी चुनोती होती है एक भासा सिक्षक के रूप में नेक्स्ट है बच्चों के लेखन कौशल का मुल्यांकन करने के लिए कौन से विधी सबसे बहतर हो सकती है लेखन कौशल का मुल्यांकन करना है तो क्या उन्हें सुन्दर लेख का अभ्यास कराएंगे अपने अनुभवों को लिखना ऐसा कहेंगे शुरुत लेख कहेंगे या पाठा अधारित प्रशनों के उत्तर लिखने को बोलेंगे तो देखिए लेखन कौशल का मुल्यांकन करने के लिए सबसे बैस्ट जो विधी है वो कौन सी हो सकती है तो यहां सबसे बैस्ट जो है वो एक ही दिखाई दे रही है कि अगर बच्चे को हम बोलेंगे कि वो अपने अनुभव लिखें तो यहां पर लेखन कौशल जो है व बच्चे कक्षा में एक आग्रचित होकर शांत बैठते हैं या बच्चे अनुशाशित रहते हैं तो कहानी सुनाने का क्या मोटिव होता है क्या उदेश्य होता है क्या केवल बच्चे प्रशन हो जाए इसलिए कहानी सुनाई जाती है या चुपचाप शांत होकर बैठ जाए इसले सुनाई जाते या फिर वो discipline में रहें तो कहाने सुनाने का उदेश्य ये होता है कि उनकी जो कल्पना शक्ती है उनका जो चिंतन शक्ती है उसका विकास हो सके नेक्स्ट है एक समावेसी कक्षा एक inclusive class है उसमें कौन सा कथन भासा सिक्षण के सिद्दांतों के प्रतिकूल है यानि की opposite है प्रतिकूल है फिर्स्ट है ब्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भासा विकास सीग्रता से होगा बच्चे परिवेश से प्राप्त भासा को ग्रहन करते हुए भासा प्रियोग के नियम बना सकते हैं भासा परिवेस में रहकर अरजित की जाती है या print सम्रद माहौल भासा सीखने में सहायक होती है तो इनमें से जो प्रतिकूल है उससे आपको देखना है तो जो एक समावीसी कक्षा है उसमें भासा सिक्षन का जो सि जाएगा तो देखिए आंसर क्या है कि व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भासा विकार सीगरता से होगा तो ये बिल्कुल ही गलत बात है हमारी क्लास जो है वो इंक्लूजिव क्लास है और हमें भासा शिक्षन की अगर सिद्धांत सिखाने है तो उन्हें व्याकर के नियम बना सकते हैं बिल्कुल बना सकते हैं भासा परिविस में रहकर अबजित की जाती है बिल्कुल की जाती है प्रिंट सम्रद माहूल भासा दीखने में सहायक होती है चलिए नेक्स्ट हैं बोलना कौसल में महतवपूर है क्या महतवपूर है मधुरवानी संदर्व ए बोलना कॉशल में है, तो यह सभी है, लेकिन यहाँ पर पूछा है, महत्वपूर्ण है, तो यहाँ पर जो सबसे बैस्ट होगा, वो अप्शन हम चुन लेंगे, तो यहाँ सबसे बैस्ट क्या है, कि बोलना कॉशल में संधर्व और इस्तिति के अनचार, यानि कोई जो परिस इस्तिती है, उसकी according ही अपनी बात को कह सकना, यह बोलना कॉशल में सबसे जाता important रखता है, नेक्स्ट है, एक बहु बहु शांस्कृतिक कक्षा में, जानि की बहुत सारे जो भी अलग-अलग संस्कृति के बच्चे हैं, वो क्लास में हैं, तो उसमें आप एक भासा में किस बात को अधिक महत्व देंगे, बच्चों को भासा प्रयोग के अधिक से अधिक अफ्सर देंगे, वही सबी अपनी भासा आओ किस पर रख सकते हैं, पाठ है उस त अभी बच्चों को अपनी अपनी भासा प्रियोग के जो अफसर हैं, वो हम देंगे, Next है, उच्च परात्मिक इस तर पर भासा सीखने को प्रभावित करता है, अब उच्य प्रात्मिक की बात आ गई, देखिए प्रात्मिक इस तर याने की एक से लेकर 5 वी गिलास तक उसके बाद उच्य प्रात्मिक इस तर पर भासा सीखने को प्रभावित करता है। किया जाने वाला सुलेक वो परभावित करेगा क्योंकि क्लास जो है वो थोड़ी सी बड़ी है तो यहां पर सिक्षक का भासा संबंदि जो रवयद्श होगा वही भासा सीखने को सबसे जादा प्रभावित करेगा तो ये था अंतिम प्रशन और इसी तरीके से हम प्रशन जो है वो लेकर आते रहेंगे जिसे की आपकी practice जो है वो भी अच्छे से हो जाएगी और आपको practice इतनी हो जाएगी कि आप चुटकियों में जो exam में question आएगी उनको हल कर पाएगे. क्योंकि देखिए ये रटने से नहीं ह यह तो किमात्र प्रैक्टिस से ही होगा तो चलिए ऐसे करते रहेंगे हम प्रैक्टिस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू